Hello everyone and welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं स्टरलाइट टेक्नोलॉजीज के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे सैटरडे है, लेकिन हम लोग सैटरडे संडे को भी वीडियोस यहाँ पे बनाएंगे। और हम लोग क्योंकि देखो मार्केट जब गिरती है तो अच्छी खासी अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं यहाँ पे हम लोग को अच्छे स्टॉक्स ऐड करने के लिए। तो हम लोग को स्टॉक को एनालाइज करना इस समय बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और देखना कि कौन-कौन से स्टॉक्स हम लोग अभी फिलहाल अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके देख सकते हैं, और जिसको बाद हम लोग अगर देखा जाए तो एक बार बॉटम आउट होने के बाद मार्केट हम लोग वहाँ पे एक तरह से कह सकते हो अपनी पोजीशंस बना सकते हैं। अब यहाँ पे अगर स्टरलाइट टेक्नोलॉजीज की अगर बात की जाए तो कंपनी मेनली अगर देखा जाए तो टेलीकॉम बिजनेस के अंदर है, जहाँ पे कंपनी ऑप्टिकल नेटवर्किंग का बिजनेस करती है। सत्तर परसेंट रेवेन्यू अगर आप लोग देखोगे तो इसी कह सकते हो कि बिजनेस से आता है। उसके बाद अगर देखा जाए तो ग्लोबल सर्विस बिजनेस है। अब बहुत ज़्यादा हम आईटी बैकग्राउंड के नहीं तो एग्जैक्टली हम ये वाला बिजनेस आपको बता नहीं सकते कि क्या है। थोड़ा सा अगर आपका टेक्नोलॉजिकल बैकग्राउंड है तो शायद आप समझ पाओ ये क्या होता है। लेकिन उसके बाद अगर थर्ड बिजनेस अगर देखा जाए जो पाँच परसेंट है, पाँच परसेंट मतलब ये बिजनेस सेगमेंट नहीं माना जाएगा। बिजनेस सेगमेंट उसको माना जाता है जब किसी कंपनी के अंदर एक बिजनेस दस परसेंट से ज़्यादा रेवेन्यू बना के आए कंपनी के अंदर। अब डिजिटल टेक्नोलॉजिकल सॉल्यूशंस की बात की जाए तो मेनली यहाँ पे कंपनी एक तरह से दूसरे कंपनीज को पुश करती है डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन की तरफ। पुश मतलब कि उनको सर्विसेज प्रोवाइड करती है। तो क्लाउड वाले सर्विसेज अगर, अगर देखोगे तो इस बिजनेस के अंदर आ जाते हैं हमारे थर्ड। अब यहाँ पे अगर देखा जाए टेलीकॉम की अगर हम लोग बात कर रहे हैं तो मतलब अगर देखोगे तो इंडिया में one of the finest company कह सकते हो डिजिटल और टेलीकॉम बिजनेस के अंदर, क्योंकि इनका देखा जाए तो जो बिजनेस है वो पूरा fully backward integrate backward integrated है, जिसको मतलब एक तरह से कह सकते हो कि सप्लाई चेन वगैरह भी कंपनी की प्रॉपरली मैनेज्ड है यहाँ पे। तो वो इसको एक एज देता है। बट इसके बावजूद भी अगर देखा जाए तो कंपनी के अंदर अगर आप लोग देखोगे तो पिछले कुछ समय से यहाँ पे आपको गिरावट देखने के लिए मिलेगी। अब उसका एक रीज़न यहाँ पे देखो ये भी हो सकता है कि कंपनी मेनली अगर देखोगे तो यूएस और यूरोप के अंदर अपना बिजनेस कर रही है। यहाँ पे अगर देखा जाए तो चालीस और अराउंड पच्चीस, मतलब मेजॉरिटी ऑफ द बिजनेस यहाँ पे कह सकते हो कि इन्हीं दो जगह से आ रहा है। तो इसके चलते होता क्या है कि अगर ये कॉन्टिनेंट्स या ये कह सकते हो कि अगर आपके कंट्रीज अच्छा इनके यहाँ परफॉर्मेंस नहीं रहता, अच्छा बिजनेस इनके यहाँ नहीं रहता, तो उसके अंदर थोड़ा सा डाउन साइड देखने के लिए मिल सकता है, जो कि इस बार को अगर देखो तो थोड़ा सा इनकी इकोनॉमिक स्लो डाउन भी हम लोग को ज़्यादा देखने के लिए मिली है। और यूरोप जैसी कंट्रीज़ के अंदर, यूरोप की जितनी भी कंट्रीज़ है मोस्टली अगर देखोगे तो थोड़ा सा वहाँ पे रिसेशन आ रहा है। और साथ ही साथ अगर देखा जाए तो बहुत ज़्यादा ग्रोइंग स्टेज के अंदर पूरा वो कॉन्टिनेंट है ही नहीं, मतलब एक स्टिलनेस की तरफ है, बहुत ज़्यादा कुछ हैपनिंग होता नहीं है वहाँ पे। तो वो एक तरीका मतलब कह सकते हो कि बहुत ज़्यादा मतलब एक तरह से बूस्ट नहीं मिल पाएगा वहाँ से। अल्टीमेटली इंडिया में ज़्यादा भी बिजनेस मिल पाएगा, तो वो एक चीज़ होगी देखने के लिए कि इंडिया का मार्केट शेयर यहाँ पे बढ़ता है कि नहीं बढ़ता है। अब यहाँ पे अगर नंबर्स देखोगे सेल्स के अंदर तो ये आप लोग देख सकते हो कि पिछले कुछ सालों में दो हज़ार उन्नीस से ही अगर देखा जाए तो कंपनी का बिजनेस बहुत तेज़ी से यहाँ पे ग्रो नहीं कर पाया है।
साथ ही साथ अगर देखा जाए तो ऑपरेटिंग मार्जिन के अंदर भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा रिडक्शन देखने के लिए मिला है। अब सिचुएशंस ऐसी होती हैं जब अगर कंट्रीज़ के जिसके अंदर आप लोग यहाँ पे अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हो या किसी के अंदर अपना प्रोडक्ट्स वगैरह आप लोग प्रोवाइड कर रहे हो, अगर वहाँ पे बहुत ज़्यादा अच्छी कंडीशन नहीं है तो हायर मार्जिन पर काम करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो वो भी एक सीन हो सकता है जिसके चलते यहाँ पे कंपनी की मार्जिन यहाँ पे गिर रही है। बट कंपनी का मानना तो ये है कि यहाँ पे कंपनी इस तरह से मतलब मार्जिन अपना एक्सपैंड करेगी इन कमिंग टाइम। फर्दर अगर ऑर्डर बुक भी देखा जाए तो इस साल तो इन्होंने बोला था चार हज़ार करोड़ का ऑर्डर बुक है, लेकिन यहाँ पे छः छः हज़ार करोड़ का ऑलरेडी बिजनेस कर चुके हैं, तो वो एक अच्छी चीज़ है। लेकिन अगर डाउन साइड पे अगर देखा जाए तो मार्च 2023 के अंदर अगर आप लोग देखो तो ऑलमोस्ट सात हज़ार करोड़ का यहाँ पे कंपनी ने सेल्स किया था। अभी के आसपास अगर देखोगे तीन क्वार्टर छः हज़ार दो सौ करोड़ के आसपास का कंपनी बिजनेस किया है। तो ये थोड़ा सा एक मतलब कह सकते हो कि लैगिंग रह गया है। मतलब अगर दो क्वार्टर का मिला के पिछले साल की सेल्स अगर कवर हो जाती है उस पीरियड के अंदर, तब उसको हम मानते हैं कि बहुत अच्छा यहाँ पे रिजल्ट आ सकता है और कंपनी की प्राइस उसी हिसाब से यहाँ पे शूट कर सकती है। लेकिन अगर कंपनी की सेल्स उस स्पीड से नहीं बढ़ रही, कंपनी का बिजनेस उस स्पीड से नहीं बढ़ रहा है, तो कहीं ना कहीं हम लोग को थोड़ा सा स्लो परफॉर्मिंग स्टॉक्स देखने के लिए मिलते हैं या कभी-कभी हम लोग को डाउन साइड भी देखने के लिए मिलता है। जैसे इस केस में तो मार्जिन के साथ साथ सॉरी सेल्स के साथ साथ मार्जिन भी गिरे हैं, तो उसका हम लोग को डबल इफेक्ट देखने के लिए मिला है। नेट प्रॉफिट पे काफ़ी तेजी से गिरा है। नेट प्रॉफिट के गिरने से यहाँ पे कंपनी की ईपीएस गिरी है और ईपीएस गिरने की वजह से कंपनी की प्राइस गिरी है। बहुत ही सिंपल फंड है। अब यहाँ पे नीचे आएंगे हम लोग, एक बार को डिविडेंड देख लेते हैं। तो डिविडेंड अभी इधर भी शायद कम हुआ हो, एक बार को चेक कर लेते हैं हम लोग। डिविडेंड नहीं, डिविडेंड बल्कि इनफैक्ट उल्टा यहाँ पे बढ़ा है। इधर बीच पीरियड में अगर देखा जाए तो डिविडेंड कंपनी ने काफ़ी अच्छा पे किया है। ऑल्दो यहाँ पे अगर देखा जाए तो आखिरी बार यहाँ पे डिविडेंड आठ अगस्त को कंपनी दी थी, उससे पहले 2022 और 2021 में, मतलब मोस्टली कंपनी अगर देखोगे तो साल में एक ही बार आपको डिविडेंड देती है। तो ये एक और चीज़ है देखने वाली। प्रमोटर्स की होल्डिंग अगर देखी जाए तो 54% के आसपास ही है, बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं है। एफआईएस के अंदर अगर देखी जाए तो बीच में यहाँ पे इनकी होल्डिंग बढ़ी थी, लेकिन बाद में यहाँ पे अगर देखा जाए दिसंबर 2023 के आसपास दोबारा कम होते हैं हम लोग को यहाँ पे नजर आ रही है। अब डीआईएस की होल्डिंग की बात की जाए तो वो तो यहाँ पे एकदम ही खत्म होते नजर आ रही है। तो ये यहाँ पे थोड़ा सा अगर देखा जाए तो सेलिंग प्रेशर हो सकता है क्रिएट किया हो। पब्लिक की होल्डिंग इसके अलावा अगर देखा जाए तो 31 के बढ़ के 39 आई है। चार्ट पे चलेंगे, मंथली चार्ट पे हम लोग देखेंगे। मंथली चार्ट पे अगर थोड़ा सा आप लोग ध्यान दो ना, मंथली चार्ट में यहाँ पे आप लोग देखोगे ये वाला जो स्विंग है हमारा, इसको कंपनी ऑलरेडी यहाँ पे ब्रेक कर चुकी है। मतलब अगर यहाँ पे प्राइस एक्शन समझोगे तो प्राइस एक्शन में यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे एक थोड़ा छोटा सा एम पैटर्न जैसा बना है। उसके बाद यहाँ पे एक बार को पुल बैक और इस फिर इस स्विंग लो को यहाँ पे ब्रेक किया। मतलब प्राइस एक्शन सिंपल है। यहाँ पे अगर देखा जाए इस मंथ में यहाँ पे हम लोग को क्लोजिंग मिल जाती है, ऑल्दो अब यहाँ पे मंथ एंड होने ही वाला है, आधा मंथ वैसे भी बीत चुका है। तो उसके बाद हम लोग को यहाँ पे फर्दर डाउन साइड पे कंपनी यहाँ पे 62 वाले लेवल्स पे आते नजर आ सकती है अकॉर्डिंग टू मंथली चार्ट। अब बीच में यहाँ पे अगर डेली चार्ट वगैरह पे अगर देखोगे तो कई सारे सपोर्ट्स वगैरह आपको नजर आएंगे, जैसे इन वाले लेवल्स के आसपास अगर देखा जाए तो ये भी हमारे लिए एक सपोर्ट है। बट मेजर मेजर स्विंग हमारे लिए 62 वाले लेवल्स ही हैं, तो अभी थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे डाउन साइड हम लोग को देखने के लिए मिल सकता है। अप साइड थोड़ा सा आना मुश्किल है क्योंकि अल्टीमेटली जब पूरा मोमेंटम ही डाउन साइड होता है तो अचानक से कंपनी चढ़ के तुरंत ऊपर जाने नहीं लगती है। और कुछ ऐसा अभी ट्रांसफॉर्मेश ट्रांसफॉर्मेटिव हुआ नहीं कंपनी के अंदर कि कंपनी अचानक से सेल्स बढ़ जाए उसकी और कंपनी यहाँ पे भागने लग जाए।
तो अभी के लिए तो हम लोग का सीन यही हो सकता है कि मार्केट के अंदर थोड़ा सा डाउन साइड ही देखने के लिए मिले, फर्दर टारगेट हम लोग को डाउन साइड पे 105 और 62 के देखने के लिए मिल सकते हैं। अगर कंपनी को अपसाइड पे मोमेंटम गेन करना है तो उसके लिए यहाँ पे 193 वाले लेवल्स कंपनी को ब्रेक करने पड़ेंगे। एक बार ये वाले लेवल्स ब्रेक होते हैं उसके बाद slowly and steadily company move करेगी, बहुत तेजी से मूव नहीं कर पाएगी। अब इसका रीजन पूछोगे क्या है? अब इसका रीजन देखो, जब कंपनी गिरावट मतलब जब ऊपर से आती है, यहाँ पे इन वाले लेवल से 300-400 वाले लेवल से गिरती है और काफ़ी तेजी से गिरती है और काफ़ी समय तक गिरी रहती है, तो उसके अंदर क्या होता है, जितने भी यहाँ पे बायर्स हैं वो यहाँ पे ट्रैप हो जाते हैं। अब आप ही इमेजिन करो आपकी कंपनी यहाँ पे गिरी हुई है, तो आप लोग मोस्टली कभी-कभी क्या सोचते हो कि दोबारा इस भाव पे आएगा तो हम बेच देंगे। उसके बाद अगर यहाँ पे खोया हुआ पैसा आपको अचानक से ऊपर आएगा, मतलब यहाँ पे खोया हुआ पैसा आपको दोबारा मिलेगा, इमेजिन करो कि यहाँ पे आपका खुद ही यहाँ पे प्राइस ऊपर आ रही है, तो इन वाले लेवल्स के आसपास एक बार को आएगी इतने सालों बाद, तो आप लोग कोशिश करोगे कि हम इस लेवल पे एग्जिट कर जाएं। तो यही चीज़ मार्केट के अंदर भी होती है वाइडली, जब प्राइसेस ऊपर आते हैं दोबारा को चेक करने के लिए, तो वहाँ पे हर लेवल पे कंपनी को रेजिस्टेंस फेस करना पड़ता है, क्योंकि वहाँ पे काफ़ी पुराने बायर्स बैठे रहते हैं जो कि अब बेच के निकलना चाहेंगे यहाँ से। तो वो एक यहाँ पे साइकोलॉजी यहाँ पे प्ले करेगी, तो इसलिए थोड़ा सा यहाँ पे स्टॉक के अंदर अगर देखा जाए तो अपसाइड गेन करना अचानक से हमें लगता है कि मुश्किल है, तो थोड़ा सा डाउन साइड पे ही हम लोग यहाँ पे टारगेट्स देख रहे हैं अभी के लिए। अगर यहाँ पे इन केस मान लो कि इन फ्यूचर 193 वाले लेवल्स ब्रेक कर देता है, उसके बाद हम लोग को टारगेट अपसाइड के यहाँ पे 234 के और फिर उसके बाद नेक्स्ट टारगेट अगर देखा जाए तो 268 के देखने के लिए मिल सकते हैं। अभी फिलहाल इसी के साथ चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और बेल आइकन वाले नोटिफिकेशन बटन भी जरूर दबाना। Okay bye.